तो तो टोड़े वी आर गएंग ऑन आवर नेक्स टॉपिक डैट इस ओन पेज नमबर ट्वेंटी एट ओन कोर्स पुक तो हमने कल interchangeable properties के बारे में पढ़ा था solid की liquid में liquid की gases में और gases की liquid में liquid की solid में ठीक है तो हमें एक चीज तो पता लग गई देखू क्या कि अगर solid को हम गरम करते हैं तो वो क्या करता है liquid में चला जाता है कैसे आपने अकल देखा था कि अगर हम ice को फ्रीज के बाहर रख देंगे तो वो क्या होगा गरमी में पानी बन जाएगा आपको पता ही होगा और liquid on heating change into gas हमने यह चीज कल पता की थी वही चीजे मैं बोल रहा हूँ लिक्वड देखो आपने एक पानी का बाउल लिया और उसको हीट अप किया गैस पे तो वह क्या होगा उसमें से वाटर वेपर्स निकलने स्टार्ट हो जाएंगे यह भी सही है गैस ऑन कूलिंग चेंज इंटू लिक्वड अगर उन वाटर वेपर्स को जो इवेपरेट हो गए हमने देखा था कल की गो थंडे होके क्या बन जाते हैं रेंड्रॉप्स बन जाते हैं और अर्थ पे वापिस आ जाता है इसके कारण ही रें होती है और लिक्वड ऑन कूलि परफर जमा दी ठीक है जी लिक्वड ऑन कूलिंग चेंज इंटू सॉलिड तो हमने यह चीज बता की यहां से की solid liquid में change हो सकते है liquid gases में change हो सकते है gases liquid में change हो सकते है liquid solid में भी change हो सकते है मतलब all these states are interchangeable मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है कि all these states are changeable कोई भी state change हो सकती है किसी दूसरी state में अच्छा क्या यह सिर्फ water पे apply होता है rule कि solid में हो जाएगा फिर liquid में या gas में जी नहीं बटर में भी same case होता है और wax में भी same case होता है उसके बाद हमारा एक last topic बचता है कौन सा solutions अच्छा solutions तो आप लोगों को वैसे तो आता ही होगा क्या आप लोगों ने घर पे देखा हुआ क्या कि आजकल वैसे भी गर्मी चल रही है तो घर में आपने क्या क्या पानी का गिलास लिया यहाँ जैसे यहाँ पे show हो रहा है वैसे क्या उसमें आपने क्या कि चीनी डाल दी आपने क्या क्या थोड़ी देर चम्मच को हिलाया पानी में और आपने देखा कि चीनी तो गायब हो गई कैसे ये क्या हुआ चीनी कहां गई उड़ गई नहीं तो कहां गई पानी मीठा मीठा हो गया क्यों मतलब ये हुआ कि जो हमने चीनी डाली थी वो पानी में कहीं छुप गई पर ऐसे कैसे छुप गई कोई तो चीज होती होगी न तो यही है हमारा topic solutions तो कोई भी solution देखो बच्चे कोई भी solution जब form होता है तो वो दो चीजों से मिलके बनता है first is solute and second is solvent उससे मिलके क्या बनता है solution अच्छा यह solute क्या है यह solvent क्या है और यह solution क्या है हमें कैसे पता चलेगा जी हंजी कि यह solute कैसे क्या है solvent क्या है और solution क्या है यह पानी और चीनी में solute कौन सा था और solvent कौन सा था और solution कौन सा है कैसे पता चलेगा जो भी चीज आपके पास less amount में available होगी अगर आप पानी में चीनी घोलते हो तो चीनी ज़्यादा लेते हो या पानी ज़्यादा लेते हो obviously पानी तो चीनी क्या है कम मतलब जो solute है वो क्या है हमारी sugar या चीनी solvent वो चीज होती है जो large amount में ली जाती है generally आप ये समझ लो एक बार ठीक है आपको solute और solute में easily पता लग जाएगा की कौन सा solute है और कौन सा solute है और जब किसी substance में दो चीजें मिल जाती हैं तो उसको क्या बोलते हैं solution बोलते हैं ठीक है जी और solution जो होगा वो solute और solvent का result होगा दोनों की properties होगी solution के बारे में थोड़ा सा और विस्तार में आपको बताता हूँ क्या solution is a mixture in which one substance dissolve into another देखो यही होगा solution वो होता है जिसमें एक substance जो होता है एक चीज जो होती है वो दूसरी चीज में मिल जाती है अच्छा वो दो चीजे कौन सी है एक solute है दूसरी solvent है सबसे पहले solute क्या है the solute is a substance that is dissolved into another substance solute वो चीज होती है जो किसी और चीज में डाली जाती है और solvent the solvent is a substance that dissolves the other substance solvent वो चीज होती है वो सबस्टास होता है जो किसी और चीज को अपने अंदर मिला लेता है ठीक है जी तो इस दोनों चीजों को जोड़के क्या बनता है हमारा solution बनता है देखो आपने ये चीज भी देखे होगी कि अगर हम थोड़ी सी चीनी डालते है एक चमच हमने पानी में एक चमच चीनी डाली ठीक है जी हमने हिला दी वो गायब हो गई चलो जी बहुत बढ़िया हमने क्या क्या एक चमच चीनी और डाल दी वो भी घुमा दी वो भी गायब हो गई आपने बोला कि ये तो जादू हो रहा है आपने क्या क्या एक तीसरी चमच और डाल दी चीनी की चीक है तो आपने देखा कि अब की बार आधि चीनी मिक्स हो गई और आधि चीनी रहे गई आछा यह क्यों च्छूंपी वह वहाँ पानी में ऐसा क्या है इस चीनी में वहां redefine खराब है नहीं तो हर एक solute एक हर एक solvent की एक property होती है कि वो इतने amount ही वो solute को अपने अंदर dissolve कर सकती है और इस solution को क्या बोलते है इतने इस solution को क्या बोलते है जब वो और solute को allow नहीं करता अपने में mix होने में उसको क्या बोलते है saturated solution और आप saturated point से जदा किसी भी चीज में solute एड नहीं कर सकते किसी भी solvent में saturated point से जदा solute एड नहीं कर सकते ठीक है जैसे आप पानी में दो चम्मच चीनी ही एड कर सकते हो example है कर सकते हो जदा भी एक example है कि आप दो चमच अगर उसकी capacity है तो जो चमच ही add कर सकते हो, तीसरी चमच डालोगे तो चीनी उपर उपर रह जाएगी, ठीक है जी, thank you students